पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, इतनी रात में आपके सामने आने का एक बड़ा कारण है और कारण है कि एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी ये सोच सोच करके खुश हो रही थी कि भारतीय जनता पार्टी ने एनडीए के भीतर सीट शेयरिंग के समझौते को सुलझा लिया, लेकिन हम सीट शेयरिंग के समझौते की बात करने नहीं आए हैं। इसके बाद का जो झमेला था, झंझट था और जो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को परेशान करने वाला मामला था, हम उसकी चर्चा पहले से भी कर रहे थे और उसकी संभावनाओं पर भी हम कई बार प्रकाश डाल चुके हैं। सबसे बड़ी बात थी कि भारतीय जनता पार्टी में इन पाँच सालों में उम्मीदवारों की तादाद बढ़ी है। कई नए और पुराने उम्मीदवार अब इस बार अपनी सीट पर लड़ना चाहते हैं। 2019 में जिन पांच लोगों ने कुर्बानियां दी थी, उनके लिए भी भारतीय जनता पार्टी ने कुछ कुछ सेटलमेंट करने का प्रयास किया था, लेकिन बहुत सारे लोग आज भी सेटलमेंट से दूर हैं। वहीं आपको बता दें, कई सीटों पे मारामारी चल रही है, तो कई सीटों पे सर्वे रिपोर्ट के साथ साथ उम्मीदवार पूरी ताकत लगाए हुए हैं, चाहे जिस तरह की बात भी हो, लेकिन हर हाल में टिकट उन्हें चाहिए और उन्हें इस बार मोदी लहर में जीतने की भी उम्मीद नज़र आ रही है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि कितना मुश्किल होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए इतने सारे उम्मीदवारों में से छांटना। हालांकि कहा जाता है और भारतीय जनता पार्टी के लोग ये दावा करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी अनुशासन वाली पार्टी है और जो केंद्रीय नेतृत्व से फैसला हो जाता है उसे सभी मानते हैं। लेकिन आपको एक बात बता दें, जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें सबसे ज़्यादा हॉट सीट बना हुआ है पटना साहिब का। पटना साहिब की सीट को लेकर के आप देख रहे हो कि लगातार यहाँ कुछ ना कुछ परिवर्तन होता नजर आता है। भारतीय जनता पार्टी यहाँ से कायस्थ उम्मीदवार को उतारती है और उनकी जीत लगभग सुनिश्चित होती है, ऐसा कई चुनाव से देखा जा रहा है। अब आपको बता दें कि पूरी कहानी में एक नया ट्विस्ट आया है। इस ट्विस्ट में एक बात तो साफ नज़र आ रही है कि रविशंकर प्रसाद पर काफ़ी भारी पड़ रहे हैं और कई उम्मीदवार हैं, लेकिन इस भारी पड़ने और इस रस्साकसी में जहां एक तरफ रवि रविशंकर प्रसाद के उम्मीदवारी को लेकर के संशय की स्थिति बताई जा रही है, तो वहीं ऋतुराज सिन्हा जो कि सबसे ऊपर सर्वे में चल रहे हैं, जिनके जिनको लेकर के हमने भी आपको दिखाया था कि हमारे सर्वे रिपोर्ट में भी ऋतुराज सिन्हा का सबसे ऊपर चल रहा है, तो वहीं नितिन नवीन को भी एक बड़े उम्मीदवार के रूप में देखा जा रहा था। लेकिन अचानक से नितिन नवीन को मंत्रिमंडल में शामिल करके भारतीय जनता पार्टी ने ये रास्ता और ये झंझट तो दूर कर लिया, लेकिन सबसे बड़ी झंझट ये थी कि रविशंकर प्रसाद और ऋतुराज सिन्हा के बीच में ये झमेला आखिर कैसे दूर होगा। इसके लिए भारतीय जनता पार्टी कई एंगल पे विचार कर रही थी। पहला ये कि क्या रविशंकर प्रसाद की उम्र हो गई है इसलिए ऋतुराज सिन्हा को ये सीट दे दी जाए, तो दूसरी तरफ रविशंकर प्रसाद एक डेग भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। वहीं आपको बताएं कि जब ऋतुराज सिन्हा का नाम आ रहा है तो भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लगने लगा है कि ऋतुराज सिन्हा को देने के बाद अब आगे क्या होगा। उनको केंद्रीय टीम का हिस्सा बनाया गया है और भारतीय जनता पार्टी को अभी कई चुनाव जीतने भी हैं। इन सभी चीज़ों को लेकर के हमने आपको सर्वे रिपोर्ट में एक नाम और बताया था, रणवीर नंदन का। रणवीर नंदन के साथ भी यही परिस्थितियां बनी है और वो जनता दल यूनाइटेड से भारतीय जनता पार्टी में लंबे समय तक रहने और संगठनिक कार्य करने के उस्ताद माने जाते हैं, माहिर माने जाते हैं, उनको लेकर के भी कई तरह की बातें कही जा रही है कि इस लिस्ट में वो भी शामिल हो सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी हमेशा चौंकाने वाले जो परिणाम है उनके लिए जानी जाती है। ऋतुराज सिन्हा की बात चल रही थी और सबसे ऊपर ऋतुराज सिन्हा चल रहे थे, लेकिन अचानक से ऋतुराज सिन्हा और रविशंकर प्रसाद के बीच का जो झमेला है, जो एक दूसरे के प्रति रस्साकस्सी का मामला चल रहा है, उसको लेकर के कहीं तीसरे को इस सीट के लिए उम्मीदवार न घोषित कर दे भारतीय जनता पार्टी, और अगर तीसरे को घोषित करती है तो उसमें रणवीर नंदन का नाम सबसे ऊपर चल रहा है। इस त्रिकोणीय रास्ते में एक रास्ता भारतीय जनता पार्टी के लिए और बड़ी मुफीद लग रहा है, लेकिन उस रास्ते पर जाने में भारतीय जनता पार्टी को और बड़ा रिस्क का सामना करना पड़ेगा। वो रिस्क था कि रविशंकर प्रसाद के जगह पर और ऋतुराज सिन्हा के जगह पर या तो रणवीर नंदन को उतारे, जो कि कायस्थ समाज से ही आते हैं और भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता भी कहे जाते हैं। संगठनिक रूप से लेकर के अब तक के जो उनके कार्यकाल रहे हैं उसमें उन्होंने बहुत कुछ भारतीय जनता पार्टी को दिया है। काफ़ी मजे हुए, कहा जाता है कि संगठन करता है और लगातार वो भी प्रयास में लगे हुए हैं। लेकिन इन सब के बीच में इन सारे झमेले को समाप्त करने के लिए जानकार बताते हैं कि इस जगह पर रामकृपाल यादव को भी उतारा जा सकता है, क्योंकि पहले भी इस सीट पर वो अपनी दावेदारी प्रस्तुत कर चुके हैं। आपको बता दें कि ये बहुत रिस्की हो जाएगा भारतीय जनता पार्टी के लिए, क्योंकि जो पाटलिपुत्रा की स्थिति है उसमें कहीं ना कहीं वो एक बिल्कुल फिट बैठते हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि जो पेंच फंसा हुआ है, इस पेंच में किस तरह से भारतीय जनता पार्टी निकल पाती है। क्या भारतीय जनता पार्टी के इस रस्साकसी और इन उम्मीदवारों के एक दूसरे पर कहा जा रहा है कि 19 और 20 वाली लड़ाई में कहीं तीसरे को फायदा ना हो जाए, तो देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी इस सीट पर कैसे मामले को सुलझाती है और क्या पुराना लिस्ट रिजेक्ट करके बिल्कुल फ्रेश नाम पर विचार करती है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।